हलो प्रण्स आज हम बनाने जारें नीव डिजाइन का टाइड़ी बियर जूला इसे बनाने के लिए धागा, रिंग, मोती, लटकन, सीजर, लाइटार, इंची टेब धागा पिंग कलर का एक लच्छी, सफेर तीन लच्छी रिंग, आठ इंच की एक, साड़े चार इंच की एक, साड़े तीन इंच की एक, मोती एक कलर में, लटकन भी एक कलर के, आपको जो कलर चाहिए, वो लगा सकते हैं यह देखे फ्रण, यह हमने धागे काटे हैं, एक धागा हमारा 6 मेटर का है, और 12 धागे ही, इसको ऐसे करके, 12 आवर कर लिए, पेस, यह हमारा सेंटर होगा, इसमें ऐसे, यह दोनों रिंग में हमें फसाना है, ठिक, पेसको एक बार आवर, इसमें हम चार धागे पहले फसा लेते हैं, यह देखे, अब इसमें फसाएंगे, एक रिंग छोड़के, ठिक, अब यहाँ चार फसाएंगे, चार धार, यह सबी धागे फसा लेते हैं, फिर दिखाते हैं, यह देखे, ठिक, आभ इधर से देखे, यहाँ चार धागी लेंगे, बीच में दो, किनारे, यह हमारी स्क्योजņ नाट है, फिर इद्हार से रखें张 यहाँ, कि यह देखिए फिर उसे छोड़ के फिर लेंगे चार फिर लगाएंगे यह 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 तरह में हां तक कल लेते हैं पाहलें कि यह देख्ग यह एक राउंड हो गया अब दो छोड़ के दोनों के दो दो धागे लेके फिर लगाएंगे कि यह जहीं है कि इतर भी हमारे दो छोड़ जाएंगे यह राउंड भी हम इसी तरह कंप्लीट करेंगे दो धागे हमारे छोटते होगे हर राउंड में बीच में हमारी एक आएगी तक तक लगा लेते हैं अब इधर का एधागा लेंगे इसमें हम पहले एक पिंक धागा फसाएंगे इसको ऐसे फिर एक बार और ठिक अब इसमें एक धागा होईट फसाएंगे इसको ऐसे फसा दिये यह डेट मीटर का है यह हमारा तीन मीटर का है इसको एक राउंड आवर लगाएंगे क्योंकि इसको हम डावल फोल्ड करके लगा रहें यह देखे अब एक आवर पिंक फसाएंगे यहां से नीचे करती है यह ऐसे फिर इस साइट से एक बार आवर यह देखे एक धागा लेंगे इनको नीचे करेंगे इनसे सभी से पाइपिंग करना है इसके लिए ऐसे यहां से यहां से डाल दिये एक धागे से दो बार फिर उसे छोण के फिर अंगला लेंगे फिर यह ऐसे फिर उसे छोण के फिर अंगला ले जैसे इधर कर रहें से इधर भी फसाएंगे धागे और बनाएंगे इत डाल उसे अव्य होते डाल लेंगे जैसे अज्य हुआ डेंगे देंगे जाय्टियन है। तो ती यह वाल पिंक वाल लेंगे इन्से करेंगे तो यह पिंक लेंगे इन्से करेंगे आभी हांचे हाइट लेंगे इन्से धागों छी करेंगे फिरे हांचे दो फिरे धार्चे भी दो यह देखिए फिर इधर चे पिंक से अब एला लेंगे हाइट वाला यह पिंक से करेंगे इधर से हाइट लेंगे यह सफे से भी करेंगे अब यह हुआट वाला यह पिंक से कर दिए हाइट से अब इधर से यह देखिए यह से हमारे छोटे हो गया दिनको जोड लेंगे इन में एक एक में देखिए यह हुआ तपड़े देखिए यह थी यह थाइट हो एक है अ यह देखिए यह थी यह दिए यह थाइट शोड़ेगे करेंगे वरेंगे करा देखिए ऐगे पहले इसमें जोड़ लेते पिंक में यह वाले जो दो धागे हैं इन में एक मोती डालेंगे त्रिक यह वाले धागे देखिए इसको इसको ऐसे इधर वाला इधर से एक राउंड इदेखिए उपर से फिर इसी को नीचे से इसमें हम तीन बनाएंगे यह हमारी दो हो गई है कि यह अच्छे है कि ठीक है अब इसमें पांच बनाएंगे कि यह देखिए जैसे इधर बन गए है तो इसमें मोती डाले के ठीक एक धांगे लेंगे इनसी आमें पाइपिंग का लिए है एक कि अच्छान हागे से कर लिए फिरे कर लिए में फिर इंचार थाओ को जेंगे कि देखिए एक एक करके इन्हें सभी कर लेंगे सेम इधर भी कर देंगे ठीक यह देखिए जैसे हो गई आव इनको यहीं ऐसे छोण दिये आवे हाँ चार थागे लेंगे इसमें इसको आनाठे वाली लगाएंगे थिक को थोड़ा सा खीश के टाइट कर लेंगे वी सी के दो दो इधर से लेंगे इसमें एक इसको आनाठ लाएंगे अधिशे में इधर पहले एक आई थी इस वार हमारी दो इसको आनाठ रहेंगे पर दो इधर से दो इसी गाठ के हुआ है कि फिर दो इधर बीच में आएंगे एक गाठ यह अब इस वार हमारी तीन हो गई फिर अंगले राउंड में चार होंगी क्योंकि हर बार यहां से दो नोर साइट से दो दो धागे ले लेंगे अब फिर से दो लेके फिर यहां तक बना लेंगे इसे हम पूरे यहां तक कर लेते हैं हमारी छै गाठे आएंगे पूरे हो गए अब हम दो इधर छोणेंगे फिर बनाएंगे ठीक दो इधर भी छोटेंगे इसी तरह हर राउंड में दोनों साइट दो दो छोणेंगे बीच में हमारी एक आई तक तक से बना लेते हैं कि देखें जैसे बन गया ठीक अब हम जैसे यहां धागी फसाए थे फिर से इसमें फसाएंगे इसको हम पहले से तीन मीटर के कटके इसको एचे यह एचे ठीक इसको डावल फोल करके लगाएं हैं यह लेंगे यह एचे यह हमारा देख़ मीटर का है कर लेंगे से इससे यहां कर लेंगे यह हमारा जैसे यह तक आती है इसमें यहां रख देंगे यहां से नए करना है यह हमारी complete design एक कहलाएगी यह पूरा यहां तक बन जाएगा ठे इसके बाद हम दो और बनाएंगे और यह design भी यहां नीचे बनेंगे कि पूरा हम complete करके तील डियाइन फिर दिखाते हैं कि यह देखिए फ्रण यह छोटी वाली जो रिंग थे उसमें हमें धागा फसाना तो यह वाले पिंक जो हमने धागा फसाया अभी यह तीन मीटर का एक ठेक यह स्कुआ यह हमारा सेंटर है इसको ऐसे यहां से यह स्कुर्ण नाट हम लगा रहे हैं यह ऐसे इसमें हम पांच लगा लेंगे एक हो गई यह देखिए ठे इसको हम यह नीचे यह अब यह गया हमारा यह हम सफेद फसाएंगे यह हमारा पचास सेंटिमेटर के इसको ऐसे इसी तरह हम फसा लिए सभी धाले यहां तक हमें कभर करना था इसको देखिए एक बारा यह से फिर इस साथ से यह ऐसे हमें बनाना हुआ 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 है बस हमें इतना ही बनाना कि जो ऐसे ऐसी रिंग आती जाए इस में इतना आएगा फिर से में इस तहर बनाएंगे यह यह आठ दागे पिंग है और साथ दागे हुआ है इसको ऐसे रखे यह ऐसे पिर इसी के एक बार और आप इस तरह देखों अने सभी धागे इसमें इसमें फसा लेंगे यह देखिए इधर के हम यह वाले धागे लेंगे तीन पिंक जो है यह जो हमारे सफेद है इनको हम कट करके इनमें पिंक जोड़ेंगे यह देखिए यह बीच के शाय धागे दोनों साइड दो दो छोड़े हैं अब इसके भी हम आधे करेंगे यह दो धागों से हमें पाइपकिंग गरना यह ऐसे यह ऐसे ठीक फिर इधा से एक आव लेंगे तीन धागों से करेंगे अब इससे भी कर लेंगे जिसमें हम उधास करके लाए थे यह अच्छे फिर इससे भी करेंगे अ अग्षाओ करेंगे हमें हाँ आगे Youtube प मत्रश कर मत्राबब हो जबे परे कह आरे को की कातनी तीन ज्लेंगे प्रिश्चे भी प्रिश्चे और इसको ऐसे कर देंगे एदे की ठीब आप एस में एस वाले धागे में एवाले डियाइन बनाएंगे यह चे यह चे यह चे इसमें पांच एक साइड पांच एक साइड होनी चाहिए सेम इधर भी पहले बना लेंगे आप देखिए यह दाले से यह वाले पहले कर देंगे हैं इसमें मोती डालेंगे पिर इनसे करेंगे, ठीक यह देखें, अब इधर से लेंगे, अभी आधियाध हो जाएंगे, इनसे करेंगे, यह देखें, जो पाइपिंग कर लाए थे, उसमें नहीं करेंगे, फिर इससे भी करेंगे, करना हमें तेन डाउन है, यह हमारा तीसरा हो जाएगा, ठीक, अब सेंपल इधर कर लेते हैं, देखें, बीच में चार धागे हैं, इसमें एक स्क्वार नाट, ठीक, यह देखें, इन दो धागों से पाइपिंग करेंगे, ठीक, अब देखें, इधर करेंगे, यह पाइपिंग वाला ही है, यह अब तीन धागों से हो जाएगे, यह इधर से लाएथे, उससे भी करेंगे, यह देखिए इससे भी कर दिए अब फिर से वाला लेंगे यह तिन धागों से होगी इसे बार यह चार धागों से होगी अब इससे चार से कि यह देखिए हमारी एक डियाइन कंप्लेट हुई अब बीच के चार धागे लेंगे इसमें स्कुर्ड नाट लगाएंगे यह ऐसे है ठीक अब इनमें हम डियाइन बनाएंगे यह देखिए यह हमनें दोनों बना लिया ठीक अर यह वाला भी हमारा इतना कंप्लेट है अब इसमें हम रिंग में फसाएंगे यह दागे यह इक बार फिर इसी के एक बार और फिर धागा छोनके फिर अंगला धागा लेंगे फिर फसाएंगे इसी तरह हम सभी धागे इस रिंग में फसा लेते हैं पहले अब पूरे धागे फसके यह चाल लेंगे इसमें स्कुर्ण नाट लगाएंगे पेरेशे छोनके फिर अंगला लेंगे इसी तरह राउंड हम कंप्लेट करेंगे यह देखे ठीक अब दो छोनके दो दो धागे लेके फिर अंगला कंप्लेट करेंगे दो हमारे इधर वी छोटेंगे यह देखे अब तीसरे में फिल लेंगे हमें इसी तरह बनाना है एक राउंड में इधर छोनना है एक राउंड में लेना है यहां तक हम बना लेंगे यहां तरह इतना बनाने के बाद इसमें भी हम फसा दिए अब जो ए बनाए थे हम दोनों साइड ए धागे भी हम इसी हम फसाएंगे इस तरह के बनाने के बाद इन देगे यह ऐची ठीक ए इस तरह हम इसमें फसा लेते हैं पहले सेम दूसरे साइड भी फसा दिएंगे अब इसमें एक धागा फसाएंगे एक धागा हमारा एक मीटर का है इसको ऐसे डावल फोल्ड की यह अची करते हैं अब देखें चार धागे लिए इसमें स्कुर्ण नाट लगाएंगे फिर अंगला लेंगे चार धागे फिर इसमें लगाएंगे फिर तीन हो गए अब दो छोणेंगे धागे इधर फिर लगाएंगे तिस बार हमारी दो गाठे आएंगे यह देखें बीच में एका देएंगे अब इधर से थागा लेंगे इंचें पाइपिंग करेंगे यह आशी है हthere कि एक राउंड होगा अब से में घाशे लेंगे इन तो कुए खाइणगे यह देखेंगे जो इधर से पाइपिंग करके लाए थे उस दागे से भी कर देंगे ठिक एक राउंड हो गए अब फिल लेंगे फिर करेंगे हम तीन राउंड करेंगे तो दो और कर लेते हैं यह देखे प्रण जैसे एक बनाएं इसी तरह हम इसमें हमारे दो आएंगे और फिर इसमें यह बना लेते हैं पहले फिर दिखाते हैं यह देखे प्रण जैसे हैं अब इन में हम यह लूब यह हमारा एक मीटर का एक धागा है ऐसे हैं यह देखे यह वाला धागा लिए इसमें हम गाठ लाएंगे चार धागे हैं इसको आड़ नाट इन आप इसी के दो दो यह वाले ले फिर लाएंगे फिर इदर फिर इदर तो इसी गाठ के दो इदर के अब इस रिंग में हम यह थागे फसाएंगे यह ऐसे इदा आगे हम सभी फसा लेती इस रिंग में ठीक यह चार धागे लेकि हम इसको आड़ लगाएंगे जो डियाइन हम पहले बनाये थे से मही वाली इसे कंप्लेट कर लेते हैं यह देखे जैसे बन गए ठीक अब एक इसका रेक इसका लेके इसमें हम एक मूती डालेंगे एक एक और लेंगे इसमें इसको आड़ लगाएंगे हम एक अब इसी के दो और दो इधर से लेके इसमें इसको आड़ लगाएंगे फिर दो इसी गांठ के दो इधर से लेके फिर लगाएंगे फिर बीच में एक लगाएंगे अब देखे एक इधर से धागा लेके इन चार धागों चमें पाइपिंग करना है पहले ये बीच वाले में हम मोती डालेंगे हम इधार से करेंगे इधागे चे इंसाइड ये मोत्ती वाला भी कि अभी जो पाइपिंग करके लाए थे उससे भी कर देंगे कि जैसे एक राउन के सेम एक राउन और करेंगे कि ये देखे ठी आप जैसे धागे हैं येनकों सभी को ये बीच के पहले यहां चैसे राखेंगे इंची टेप इसका हम यहां दो इंच में कट करेंगे ये धागा लेंगे इसमें पहले ये मोत्ती फिर ये लाटकाई इसको ऐसे चिपका देंगे इसी तरह हम सभीम लगा लेंगे यहां यहां बनातें देखें ये जो हमारी हां हम धागा छोने थे तो इसमें ये ऐसे फिर ये ऐसे कि देखें तीन तीन हो गए अब इसमें बना लेंगे ये देखें ये धागा हम यहां सी करके यहां बडाल देंगे ये देखें ये ऐसे ये ऐसे इसमें पाइपिंग कर देंगे ये देखें ये अविने कट करेंगे अब दूसरा भी इसको यहां डाल देंगे जो हमारे धागे हैं इनको सबको ऐसे कट करके ये चिपका देंगे ये देखें फ्रण्स हमारा डैडी बिया जूला कंप्लीट है बिया जूला कंप्लीट वे देखें आयागे अविन जूला कंप्लीट लग्यागे प्रण्स हमारा ये जूला कंप्लीट लग्यां